हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपने फिजिक्स का आई सेक्शन को आगे बढ़ाने जा रहे हैं। आपको देख के समझ में आ ही गया होगा कि आज हम लोग आई के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो दोस्त, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। ये हमको लोगों को क्लास एट में भी पढ़ना है, क्लास टेन में भी पढ़ना है, और ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है हमारे फिजिक्स में। और इनफैक्ट हम लोग को जानना भी चाहिए as far as physics is concern. हम लोग इसका बायोलॉजिकल सेक्शन में नहीं जाने जा रहे हैं हम लोग, क्योंकि हम लोग ना फिजिक्स का सेक्शन पढ़ रहे हैं दोस्त, तो हम लोग सिर्फ फिजिक्स के बारे में समझेंगे, अपने आँख के बारे में। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये आँख जो है हम लोग का, ये हमारे शरीर का और जो भगवान जी का जो दिया हुआ है, इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। सोचिए, ये भगवान हम लोग सबसे पहले सामने दे दिए हैं ताकि हम लोग चीज़ों को देख पाएँ, समझ पाएँ और फील कर पाएँ। ठीक है, तो इसका जितना इंपॉर्टेंस है, इसके लिए भगवान जी उतना प्रोटेक्शन भी हम लोग को दे के रखे हैं इस आँख को बचाने के लिए। अब आप सोचेंगे भगवान जी हम लोग को प्रोटेक्शन कैसे दे के रखे हैं, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? आप सिंपल देखिए ना, सबसे पहले तो हम लोग का एक हमारा स्केलेटन में ये सॉकेट है दो, जिसके अंदर इस आई बॉल को रखा गया है। ठीक है, यानी कि सबसे पहले तो आपका प्रोटेक्शन है इस स्कल के अंदर ही दे दिया गया। स्कल इतना मजबूत हड्डी है, सबसे पहले सेफ्टी हो गया। दूसरा क्या, हमारा फॉरहेड, कभी भी हम लोग गिरेंगे तो सबसे पहले हमारा फॉरहेड सामने आता है। ठीक है, उसके बाद आईब्राउ दे दिया गया, उसको भी सेव करने के लिए दिया गया। उसके बाद आईलिड दी गई ताकि ज़्यादा लाइट और कम लाइट दोनों कंडीशन में इसको कैसे हम लोग इसको मैनेज कर पाएंगे। शटर की तरह काम करते हैं। हम लोग कैमरा होता है ना, हमारा आंख बिल्कुल कैमरा की तरह होता है बाबू, जैसे कैमरा में शटर होता है वैसे हमारा आंख का ये शटर है। उससे भी ज़्यादा हो गई तो हमारा आईलैश हो गया। इस तरह से भगवान जी इसको प्रोटेक्शन का हर तरह से आपको चीज़ें दे दी गई है जिससे कि आपका आंख सुरक्षित रहे। इसके बावजूद हमारे आंख में इतना सारा सेक्शन होता है जो हम लोग अभी पढ़ेंगे। आप देख रहे होंगे कि हम लोग का आई ऐसा बना हुआ है, मतलब इसका जो डायमीटर होता है जनरली अप्रॉक्स ढाई सेंटीमीटर का होता है, मतलब ढाई सेंटीमीटर का इसका डायमीटर होता है। एक्चुअली ये हमारे आंख में ऑलमोस्ट ये स्फेरिकल शेप में होता है। कैसा होगा बाबू? स्फेरिकल शेप में होगा और इसका डायमीटर ढाई सेंटीमीटर के लगभग होगा। अब एग्जैक्ट तो बोलना मुश्किल है, बट हाँ थोड़ा उन्नीस बीस हो सकता है, बट मोटा मोटी वैसा ही होता है। हम लोग इसमें क्या सीखेंगे कि हमारा आंख का बनावट कैसा होता है, मतलब इसमें एक्वस ह्यूमर होगा, प्यूपिल होगा, कॉर्निया होगा, सस्पेंसरी लिगामेंट्स होंगे, सिलेरी मसल्स होगा, विट्रस ह्यूमर होगा, यहाँ स्कैलरा है, आयरिश है, रेटिना है, येलो स्पॉट है, ब्लाइंड स्पॉट है, ऑप्टिक नर्व है। मोटा मोटी इतनी चीज़ों के बारे में हम लोग सीखेंगे। क्लियर है? तो आप ये चीज़ समझ लीजिए कि हमारा आंख मोटा मोटी ऐसा दिखता है।
ठीक है, अब इसमें एक एक करके हम लोग सारा चीज़ समझने की कोशिश करेंगे। हमारा आँख का पहले क्या है, कंस्ट्रक्शन कैसा है, बनावट कैसा है, ये हम लोग समझने की कोशिश करते हैं दोस्त। सिंपल देखिए, हम लोग अपना चेहरा देखते हैं, अगर आईना में देखते हैं तो हम लोग क्या दिखता है, सबसे पहले हमारा आँख में आपको सबसे पहले तो ये बाहर वाला पोर्शन तो दिख गया जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे, उसमें सफ़ेद वाला हिस्सा दिखता है। हमारे आँख में आप क्या देखेंगे, सफ़ेद वाला हिस्सा होता है। सफ़ेद वाला हिस्सा को हम लोग एस्केलरा बोलते हैं। किसी किसी बुक में एस्केलेरोटिक भी लिखा, लिखा रहता है, समझिएगा दोनों एक ही तरह का बात है, जिसको हम लोग एस्केलरा कहते हैं। आपके स्क्रीन पे एक फ़ोटो अभी थोड़ा देर में दिख जाएगा, हम लोग जैसे ही आगे बढ़ेंगे एक स्क्रीन पे फोटो दिखेगा, उसमें आपको एस्केलरा जो सफ़ेद वाला हिस्सा है उसको एस्केलरा बोलते हैं। जहाँ पर देखिए आपका ये वाला हिस्सा लिखा है, एस्केलरा लिखा है, ये बाहर वाला जो हिस्सा है, जो सफ़ेद वाला हिस्सा है, ठीक है, जो सफ़ेद वाला, ये आप देखेंगे कि ये सफ़ेद वाला जो हिस्सा है, ये, ये वाला हिस्सा, ये आपका क्या है, एस्केलरा है। उसके अंदर में आप देखिएगा, उसके बाद आपको जब आईना में आप देखते हैं तो एक बड़ा सा काला वाला हिस्सा दिखता है, ठीक है, ये बड़ा सा काला वाला हिस्सा दिखता है जिसको कि हम लोग कॉर्निया बोलते हैं। हमारा देखिए कॉर्निया आपका, ये देखिए जो ये वाला जो सेक्शन है, ये हम लोग इसको कॉर्निया बोलते हैं। क्लियर है, इसको हम लोग कॉर्निया बोलते हैं बाबू। ये वाला हिस्सा जो है हमारा, देखिए यहाँ पर रेड से भी हम कर देने की कोशिश कर रहे हैं, ये हमारा कॉर्निया दिखता है, ठीक है। ये दो चीज़ हो गई। अब उसके बाद क्या होता है, कॉर्निया हो गया। कॉर्निया कलर दोस्त किसी का काला दिखता होगा, किसी का ब्राउन, किसी का ब्लू टिंट लिया हुआ, किसी का ग्रीन टिंट लिया हुआ, अलग-अलग टिंट में आपको दिखता है, यानी कलर में दिखता है आपको। ऐसा इसलिए हो जाता है, सबका कलर बदल जाता है, बिकॉज उसमें जो कलर पिगमेंट्स होते हैं वो सब में वेरी करता है। ये हमारा जेनेटिक होता है, या कभी-कभी बाय बर्थ भी हमारा हो जाता है कि ये क्या होगा, इसमें जो कलर पिगमेंट्स होंगे, किसी का पिगमेंट्स ब्लैक ज़्यादा होगा तो उसका काला दिखेगा, किसी का ब्लू होगा तो उसका ब्लू स्टिंट में आएगा, किसी ग्रीन होगा तो ग्रीन स्टिंट, किसी का ब्राउन होगा तो ब्राउन स्टिंट में आएगा, ठीक है। कॉर्निया कलर अलग-अलग भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके अंदर में एक हल्का सा नेवी ब्लू, एकदम डार्क कलर का काला जैसा आपको जो दिखेगा, वो क्या हो जाता है आपका आयरिश कहलाता है। ये देखिए हमारा आयरिश, ये वाला सेक्शन जो है हमारा यहाँ पर आयरिश कहलाता है। अब एक चीज़ आप बोलेंगे कि सर आयरिश, तो आप उसी स्क्रीन में देखिए, उस इमेज में देखिए, आपको उस कॉर्निया के अंदर में एक छोटा सा सेक्शन है काला, जो इसको नेवी ब्लू बोल रहे हैं, जो बहुत छोटा सा वो दिखेगा, आप खुद से ऐनक में देखेंगे तो आपको दिख जाएगा, वो छोटा वाला जो हिस्सा है वो आपका आयरिस कहलाता है। यहां तक क्लियर है। अब क्या है, आयरिस, पूरा जो आयरिस होता है उसके बीच में एक छेद होता है। ये देखिए छोटा सा हिस्सा है जो हम यहाँ छोड़ के रखें, एक्चुअली ये पूरा पैक रहता है, हमको फोटो में समझाना था आपको, इसलिए हम यहाँ छोटा सा एक छेद छोड़ दिए हैं।
इस छोटे से छेद में क्या होता है, इसको हम लोग प्यूपिल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बाबू? प्यूपिल बोलते हैं। जो छोटा सा छेद होता है, ये क्या करता है, लाइट को एंटर करने के लिए ये जगह है। लाइट यहीं से एंटर करता है, लाइट यहीं से एंटर करता है। यानी हम लोग कितना चीज़ के बारे में सीख लिए अभी, एक एक करके देख रहे हैं। तो हम लोग आइरिस के बारे में देखें, स्केलरा के बारे में देखें, प्यूपिल के बारे में देखें, कॉर्निया के बारे में देखें, ठीक है। एक एक करके हम लोग सबके बारे में पढ़ेंगे, फिर सबका फंक्शन भी जानेंगे दोस्त, कौन क्या करता है, ठीक है। अब यहां पर हो गया प्यूपिल, मतलब ये आइरिस में छोटा सा छेद, यानी आइरिस जो आपका जो काला वाला हिस्सा है उसके अंदर में एक छोटा सा छेद, जिससे कि लाइट आपके आंखों के अंदर जाएगी। जैसे हम आपको बताया कि ये बिल्कुल कैमरा की तरह काम करता है, कैमरा जैसा ही होता है, थोड़ा सा अंतर होता है कैमरा से, बट कैमरा जैसा ही होता है। तो यहाँ से लाइट एंटर करती है, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब ये क्या है हमारा, ये हमारा आइरिस है। इसके बीच में जो खाली जगह जो दिख रहा है ना बाबू आपको, यानी कि कॉर्निया और ये लेंस के बीच में जो खाली वाला जो पोर्शन आपको जो दिखता है, ठीक है, ये वाला जो सेक्शन में जो दिख रहा है, यहां पर आपका क्या हो जाता है, एक्वस ह्यूमर होता है। एक्वस ह्यूमर क्या होता है, ये वाटरी सबस्टांस होता है, बहुत गाढ़ा चिपचिपा टाइप का पदार्थ होता है जो कि सामने होता है, ठीक है। इसे फरा रहता है ताकि ये बल्जिंग टाइप का, फूला हुआ टाइप का आपको दिख रहा है। कॉन्वेक्स शेप में दिख रहा है, कॉन्वेक्स में बाहर की तरफ निकला हुआ, इस शेप में हमारा आंख ऐसे निकला हुआ होता है, क्लियर है। अब उसके बाद क्या होगा, आपका ये लेंस होता है दोस्त। ये लेंस क्या है, ये क्रिस्टलाइन लेंस होता है। ये एक प्रोटीनियस मटेरियल बना होता है जो इलास्टिक होता है, माने खींचने पे बड़ा छोटा हो सकता है। ये कॉन्वेक्स लेंस की तरह हमारे आंख में काम करता है, ठीक है। ये प्रोटीनियस मटेरियल का बना हुआ होता है, नेचुरल है ना, भगवान जी का बनाया हुआ है दोस्त। तो उस तरह के मटेरियल का ये बना है। क्रिस्टलाइन लेंस होता है, कॉन्वेक्स लेंस जैसा काम करता है, और ये प्रोटीनियस होता है, मटेरियल का बना हुआ होता है, क्लियर है। ये जो लेंस है हमारे आंख में, ये सस्पेंसरी लिगामेंट्स हैं जिसके ऊपर ये टंगा होता है। सस्पेंसरी लिगामेंट्स बोले तो एक लिगामेंट होगा जिसके ऊपर टंगा। हमारे आंख में तो भैया नट बोल्ट तो है नहीं कि कसा हुआ रहेगा, तो ये क्या है, सस्पेंसरी लिगामेंट्स पे ये टिका रहता है जो कि सिलियरी मसल से अटैच्ड होता है। देखिए ऊपर और नीचे सिलियरी मसल से अटैच होता है। ये सिलियरी मसल्स हो गया और हमारा एक्वस ह्यूमर हो गया, सस्पेंसरी लिगामेंट्स भी हो गए जिसपे कि ये टंगा हुआ है। अब उसके बाद ये जो खाली जगह जो आपको दिख रहा है, यहाँ देखिए हम ग्रीन ग्रीन का डॉट मार दिए हैं, इसमें विट्रस ह्यूमर होता है। विट्रस ह्यूमर क्या होता है, ये जेली टाइप का स्ट्रक्चर होता है, बहुत गाढ़ा पदार्थ होता है जो इसके अंदर पूरा फील्ड होता है। ये हमारा लेंस है और ये पीछे हमारा क्या है, ये वाला जो पोर्शन है इसको हम लोग रेटिना बोलते हैं बाबू, ठीक है। रेटिना कैसे काम करता है, बिल्कुल स्क्रीन की तरह काम करता है। आप देखे होंगे जब कैमरा में लोग फोटो खींचते हैं तो पीछे में एक फिल्म लगाते हैं ना भैया, जिसका फोटो उसके ऊपर चिपकता है, तो वो स्क्रीन की तरह ये काम करता है। यहां पर आपका इमेज बनता है, क्लियर है। तो ये बिल्कुल रेटिना जो है हमारा एक फिल्म की तरह काम करता है, स्क्रीन की तरह काम करता है। और यहां पर देखिए हम जिगजैग जिगजैग फॉर्म में बना दिए हैं, इसको हम लोग येलो स्पॉट बोलते हैं क्योंकि यहीं पर इमेज फॉर्म होता है। जहां इमेज फॉर्म हो रहा है उसको हम लोग येलो स्पॉट बोल रहे हैं, ठीक है।
अब ये आप बोलेंगे सर रेटिना हो गया, येलो स्पॉट, ये सर ब्लाइंड स्पॉट क्या है? ब्लाइंड स्पॉट वो जगह होता है बाबू जहां पर आपका इमेज फॉर्म नहीं होता है, यहां पर इमेज फॉर्म नहीं होता है। अब क्यों नहीं होता ये भी हम आपको बताएंगे, और यहां पर ये, ये येलो स्पॉट पे इमेज क्यों फॉर्म होता है ये भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। पहले ये समझ लीजिए कि ब्लाइंड स्पॉट वो जगह है जहां पर आपका इमेज फॉर्म नहीं होता है। And then last but not the least, here optic nerve is there. Optic nerve क्या करता है भैया, जो भी यहाँ इमेज फॉर्म होगा उसका मैसेज को ये ऑप्टिक नर्व हमारे ब्रेन तक पहुंचाने में मदद करता है in the form of electrical impulse. Clear है? तो इस तरह से हमारा आंख का बनावट होता है बाबू। अब एक एक करके हम सबका काम सीख लें, फटाफट सीखते हैं बाबू। फंक्शन क्या होता है, जो most important thing is what, ये जो हमारा कॉर्निया होता है, अब काम ये कैसे करता है अब ये समझ लीजिए। इसके अंदर में आपका रियल इमेज बनता है, रियल इन्वर्टेड, क्यों? कॉन्वेक्स लेंस है ना बाबू, इसमें तो रियल इमेज बनेगा और इन्वर्टेड बनेगा, छोटा बनता है। क्लियर है? तीन चीज आप समझ में आए, रियल बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा और छोटा बनेगा। क्यों ऐसा बनेगा? आपको याद होगा पिछले छोटे क्लास में आप पढ़े थे पिन होल कैमरा, पढ़े थे, याद है? पिन होल कैमरा क्या करता है, जैसे आपको समझाने की कोशिश करते हैं, try to understand what exactly it is. Pin hole camera क्या था बाबू, हम लोग ऐसे एक बॉक्स बनाते थे, याद आया होगा, इसमें एक छोटा सा छेद कर देते थे और यहाँ पर एक, अ, अ, ऐसे, अ, पेड़ का फोटो हम लोग बनाए होते थे। इसका इमेज यहाँ पर कैसे बनता था बाबू, ऐसे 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 बनता था, याद है? यहाँ से लाइट जाती थी ऐसे और यहाँ से लाइट जाता था ऐसे। सॉरी यहाँ पर गलती बना दी है, यहीं से गुजारेगा, जगह नहीं है हम लोग का, ठीक है, तो यहीं पर आके कट करता था ऐसे, जगह नहीं रहने के कारण थोड़ा सा इमेज आगे पीछे बन रहा है, तो छोटा बना देंगे तो बन जाएगा, ठीक है। छोटा बना दीजिएगा तो बिल्कुल एग्जैक्ट बनेगा। ऐसे ही ऐसे लेंगे, ऐसे लीजिए, इसको अगर ऐसे बना दें तो अच्छा से बन जाएगा, ठीक है। यहाँ से एंटर करेगा लाइट और ये ऐसे और ऐसे बनेगा, तो यहाँ पर ऐसे बना दीजिए, ऐसे ऐसे और ऐसे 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 बना दीजिएगा, अब ऐसे बन जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल कुछ ऐसे ही बनेगा। पिन होल कैमरा ऐसे काम करता था। ये हमारा क्या था बाबू, पिन होल कैमरा, ठीक है। पिन होल कैमरा में हम लोग ऐसे काम करते थे, इस तरह से हमारा इमेज फॉर्म होता था, उल्टा बनता था। ठीक उसी तरह से यहां पर भी कोई भी ऑब्जेक्ट रखते हैं, इसका इमेज यहां पर उल्टा बनता है। क्लियर है? इसी तरह का काम करता है पिन होल कैमरा जैसे। क्यों? यहां देखिए छोटा छेद है ना, तो कोई भी चीज़ का इमेज बिल्कुल वैसा ही हम लोग बनाते हैं, रियल भी बनता है। यहाँ पर भी हमारा रियल इमेज बनता था पिन होल कैमरा में। पहले ज़माना में इसी का यूज करते थे हम लोग फोटो निकालने के लिए, आज से तकरीबन सौ डेढ़ सौ साल पहले, बहुत पहले ऐसा यूज होता था, बहुत दिन तक यूज हुआ, बट उसके बाद जब कैमरा का ईजाद हो गया तो हम लोग इसको छोड़ दिए, इसका ईजाद हम लोग यूज नहीं करते हैं, ठीक है। इसके बारे में छोटे क्लास में पढ़ना था, कभी ऐसा रहेगा तो आपको बता देंगे। अब यहाँ पर सबका फंक्शन जानते हैं बाबू। देखो सबसे पहले क्या होता है, एस्केलरा हमारा सफ़ेद वाला पार्ट है। मोटे तौर पे जितना आपको सेक्शन दिखता है ये पूरा सफ़ेद वाला हिस्सा होता है, ठीक है। और उसके बाद ये हमारा प्रोटेक्टिव एक ट्रांसपेरेंट लेयर जैसा काम करता है, ये लेयर होता है, मोस्टली हमारा ये सफ़ेद होता है। तो अब उसके बाद कॉर्निया होता है। कॉर्निया का काम क्या होता है बाबू? कॉर्निया क्या करता है, जब लाइट एंटर करती है हमारे आंख में, लाइट जब एंटर करती है तो हमारा कॉर्निया होता है जो बहुत ज़्यादा लाइट को यहीं पर रिफ्रैक्ट करना शुरू कर देता है। कॉर्निया क्या करता है, लाइट को रिफ्रैक्ट करना शुरू कर देता है, लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है। रिफ्लेक्ट नहीं बाबू, रिफ्रैक्ट करता है। कोई मीडियम चेंज हो गया ना, एयर से हम लोग अंदर एंटर कर रहे हैं तो ये रिफ्रैक्ट करना शुरू करता है, ठीक है। उसके बाद हमारा जो आइरिस है और प्यूपिल है, ये दोनों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये दोनों का रोल क्या है, ये लोग दोनों क्या करता है, लाइट को कंट्रोल करता है। मतलब amount of light which enters in our eyes, जो हमारे आंख में घुसता है तो इसको क्या करता है, कंट्रोल करता है। जब लाइट ज्यादा होगी तो ये क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, सिकुड़ेगा, मतलब बिल्कुल इस तरह से सिकुड़ेगा, ये बिल्कुल ऐसे सटेगा जब लाइट ज़्यादा होगी। क्यों? ज़्यादा लाइट आएगा हमारे आंख में एंटर करेगा तो उतना लाइट का हमारा आंख उसको बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, सिकुड़ के छोटा होने लगेगा, ठीक है। और जब ये छोटा होगा तो क्या होगा, इसका जो छेद है वो भी धीरे धीरे छोटा होने लगेगा। अब छोटा होने के कारण क्या होगा, लाइट कम से कम एंटर करेगी हमारे आंख में। और जब वही आप अंधेरे में जाइएगा तो क्या होगा, लाइट वहां कम रहेगी तो आपका ये फैलेगा, एक्सपेंड होगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइट अंदर घुसना चाहेगा, सो that कि आप चीज़ों को देख पाएँ, फील कर पाएँ। तो ये लाइट को कंट्रोल करने के लिए दोनों काम करता है, प्यूपिल और आइरिस। लाइट कम होगी तो ये फैलेगा, लाइट ज़्यादा होगी तो ये सिकुड़ेगा। क्लियर है? ये दोनों काम ये हो गया। कॉर्निया काम क्या था बाबू, अब हम लोग ये करके पूरा चेक करते चले जाएं। कॉर्निया क्या करता है, लाइट को रिफ्रैक्ट करता है। क्लियर हुआ? प्यूपिल क्या करता है और आइरिस क्या करता है, ये दोनों क्या करते हैं बाबू, लाइट के अमाउंट को कंट्रोल करते हैं कि कितना लाइट को अंदर घुसने देना है, कितना लाइट को रोकना है। ये दोनों काम करते हैं। क्लियर है? अब बात करते हैं एक्वस ह्यूमर की। एक्वस ह्यूमर क्या करता है? एक्वस ह्यूमर यहां पर देखिए, ये वाटरी सबस्टांस होता है। जब लाइट घुसती है हमारे आंख के अंदर आती है तो क्या होता है, लाइट में एनर्जी होती है, बहुत गर्माहट होती है। अगर इतना गर्म चीज़ हमारे आंख में आएगा तो हमारा लेंस खराब हो सकता है। क्यों? ये प्रोटीनियस मटेरियल का बना हुआ है, नेचुरल है, क्रिस्टलाइन फॉर्म में है, तो तकलीफ हो सकती है। तो इसके कारण क्या होता है, ये लाइट के जो अमाउंट ऑफ हीट को है थोड़ा नॉर्मल करेगा। क्यों?
वाटरी सबस्टांस है ना बाबू। और इसका एक और भी काम हो सकता है, वो क्या हो सकता है बाबू? ये एक्वस ह्यूमर है, यानी कि मीडियम चेंज हो रहा है, मीडियम चेंज हो रहा है, मतलब एयर से लाइट किस में आ रहा है? लिक्विड जैसे पदार्थ में, मतलब उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा, लाइट को बेंड करेगा, यानी कॉर्निया भी बेंड कर रहा है, थोड़ा सा ये भी कहीं ना कहीं बेंडिंग में मदद कर रहा होगा, ये भी एक बात हो सकता है इसका भी। ये यहां हो गया। अब उसके बाद क्या हो गया बाबू, चलिए इसके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा सीख लिए। अब हम लोग जो जानेंगे, बात आती है सिलियरी मसल्स की। सिलियरी मसल क्या करता है? सिलियरी मसल्स इस लेंस को एक्सपेंड करने में या फिर कॉन्ट्रैक्ट करने में, यानी कि सिकुड़ाने में मदद करता है। तो आप बोलेंगे सर जरूरत क्या है इस लेंस को फैलाने का और सिकुड़ाने का? ठीक है, तो इसका जरूरत इसलिए पड़ता है बाबू कि आप देखिए जब लाइट हमारे आंखों में एंटर करती है तो लाइट का मतलब क्या? रिफ्लेक्टेड लाइट। रिफ्लेक्टेड लाइट का मतलब जब हम किसी चीज को देख रहे होते हैं, जैसे आप यहाँ बैठे हैं, जैसे हम यहाँ बैठे हैं, मेरे सामने कैमरा है, इसके आगे मेरे घर का दीवार है, तो कैमरा मेरे आंख के सामने है, दीवार हमसे दूर है, और मान लेते हैं एक दूसरी बिल्डिंग जो है हमसे भी दूर है, यहाँ तक हो गई। अब चंद्रमा जो है उससे भी दूर है, सन उससे भी दूर है, पूरा स्काई है, सारे स्टार्स हैं, हम सबको देख पा रहे होते हैं। क्लियर है? हम सबको देख रहे हैं। आप कैमरा भी मेरे आंख में इमेज बन रहा है, तो कहाँ इमेज बन रहा है बाबू? कैमरा का भी इमेज रेटिना पे बन रहा है। ऑब्जेक्ट यहां रखें, ऑब्जेक्ट एक यहां रखें, एक ऑब्जेक्ट यहां रखें, एक ऑब्जेक्ट यहां रखें, कहीं पर भी रखेंगे इमेज सब रेटिना पे ही बन रहा है। याद होगा हम लोग पढ़े थे पिछले अपने वीडियोस में, लाइट के वीडियो में, आप देख लीजिएगा एक और वहां समझ में आ जाएगा कि कॉन्वेक्स लेंस में पोजीशन बदलते हैं तो इमेज का पोजीशन भी बदलता है। ऑब्जेक्ट इमेज का पोजीशन चेंज करेंगे तो इमेज ऑब्जेक्ट का अगर प्लेसमेंट चेंज होगा तो इमेज का प्लेसमेंट भी चेंज होगा। लेकिन हमारे आंख में तो ऐसा नहीं हो रहा ना, कहीं भी ऑब्जेक्ट रख रहे हैं इमेज सब रेटिना पे ही बन रहा है। एम आई राइट? तो रेटिना पे बनने का रीजन क्या है? ये लेंस जो है ये क्या करता है, एक्सपेंड होता है या कॉन्ट्रैक्ट होता है। ये कौन करता है? सिलियरी मसल्स करता है। सिलियरी मसल काम क्या हो गया? लेंस को मोटा करना या पतला करना। मोटा करने का मतलब इसका फोकल लेंथ को घटाना और पतला करने का मतलब फोकल लेंथ को बड़ा कर देना। अगर ये लेंस ऐसे हो जाएगा, इतना मोटा होगा, तो इसका फोकल लेंथ क्या होगा? कम होगा। और एक बार लेंस अगर इतना पतला हो जाएगा तो क्या होगा? इसका फोकल लेंथ बढ़ जाएगा। इसका फोकल लेंथ क्या होगा? डिक्रीज करेगा। और इसका फोकल लेंथ क्या होगा? इंक्रीज कर जाएगा। क्लियर है? ये क्यों वजह होता है? क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट कहीं भी रहेगा उसका इमेज कहां बनना चाहिए? रेटिना पर ही बनना चाहिए। क्लियर है? तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या हो गया? सिलियरी मसल काम करेगा। सिलियरी मसल क्या करेगा?
जैसे जब लाइट कम होती है और लाइट कभी ज़्यादा होती है, जैसे आप धूप में निकलते हैं तो क्या होता है, लाइट बहुत ज़्यादा आती है, तो आप क्या करते हैं, आंख को सिकुड़ाने की कोशिश करते हैं। सिकुड़ाने का मतलब क्या हो गया, छोटा करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइट आ रही है, उस समय ग्लेयर होता है तो अपने आंख को आप कम खोलते हैं क्योंकि लाइट कम से कम लाइट आंख के अंदर में आए। उस समय क्या होता है, ये सिकुड़ जाता है, यानी आप फोकल लेंथ कम कर रहे होते हैं। और जब वही आप अंधेरा में जाते हैं, आंख ऐसे खोल के देखते हैं कोई चीज़ को, कहा है भाई, क्योंकि वहां पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइट चाहिए आपको कोई भी चीज़ देखने के लिए, तो अपने आंख को आप फैला लेते हैं, मतलब आप अपने लेंस को पतला कर रहे हैं, यानी फोकल लेंथ उसका बढ़ रहा है। ध्यान मारा दोस्त, ऐसे होता है। इसका, इसका मेन काम क्या है सिलियरी मसल का, कि इस लेंस को फैलाना या सिकुड़ाना, दोनों काम है। मतलब लेंस हमारा फैलेगा यानी कि उसका फोकल लेंथ हम लोग घटा रहे हैं, सिकुड़ा देंगे मतलब चिपटा होगा यानी कि लेंस पतला हो जाएगा, लेंस जब पतला होगा तो उसका फोकल लेंथ बढ़ जाएगा। क्लियर है? क्यों हम लोग अपने इमेज का फॉर्मेशन हमेशा रेटिना पे ही चाहते हैं। यही सबसे बड़ा अंतर है कैमरा और हमारे आंख में। क्लियर है? अभी हम क्या बोले थे कि हमारा कैमरा जैसा ही हमारा आंख होता है, बट कैमरा में क्या होता है कि उसका जो लेंस होता है उसका फोकल लेंथ फिक्स होता है, क्योंकि लेंस फिक्स है। हमको क्या करना पड़ता है, हाथ से उसको एडजस्ट करते हैं उसका ऑब्जेक्ट के प्लेसमेंट को, ताकि हमारा इमेज साफ सुथरा अच्छा बने स्क्रीन पे। लेकिन हमारे आंख में क्या होता है, ये नेचुरल होता है, ये नेचुरल होता है, मतलब सिलियरी मसल्स ऑटोमेटिक ये काम करना शुरू करता है, जबकि कैमरा में ऑटोमेटिक नहीं होता है, वहां आपको मैनुअल करना पड़ता है। क्लियर है? यही बेसिक अंतर है कैमरा में और हमारे आंख में। चलिए यहां तक क्लियर है। अब उसके बाद क्या होता है, विट्रस ह्यूमर का काम देखते हैं। विट्रस ह्यूमर क्या करता है बाबू, ये ज्यादातर जेली लाइक स्ट्रक्चर है, बहुत गाढ़ा चिपचिपा पदार्थ होता है। ये क्या करता है, हमारे इस आईबॉल को, ये जो गोल शेप है, स्फेरिकल शेप है, इसको देने में ये मदद करता है। मतलब ये हमारा आंख इतना गोल कैसे रहेगा, अगर इसके अंदर कुछ नहीं रहेगा तो दब जाएगा ना, क्योंकि बाहर का प्रेशर बहुत ज्यादा रहेगा और इसके अंदर का प्रेशर कम रहेगा, क्योंकि अंदर में कोई चीज ही नहीं है, तो क्या होगा, ये चिपट जाएगा। और ये चिपक जाएगा तो क्या होगा, हमारे आंख का जो शेप है वो प्रॉपर फंक्शन नहीं करेगा। तो इसको फैला रहना चाहिए। इसको फैला रहने के लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे हम लोग अपने मुंह में कुल्ला करते हैं तो मुंह में पानी भर लेते हैं तो हमारा गाल फूल जाता है, ठीक उसी तरह से इसके अंदर में जेली जैसा स्ट्रक्चर है, ये क्या करेगा, इसको फुला के रखने में मदद करेगा। अब फुला के रखेगा तो क्या होगा, आराम से लाइट जाएगी इसके अंदर से क्रॉस करके रेटिना पे इमेज बना लेगी। एक काम ये हो सकता है। दूसरा काम क्या हो सकता है कि ये कैसा मटेरियल है, इससे गाढ़ा मटेरियल है, तो क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगा, लाइट को बेंड करने में भी मदद कर सकता है। यानी कि हमारा लाइट को बेंड करने के लिए कितना सारा चीज भगवान जी देख रखे हैं दोस्त।
कहीं ना कहीं तो जरूर होता होगा। क्लियर है? यानी कि विट्रस ह्यूमर का भी काम क्या हो सकता है हमारे लिए, एक तो इसको अपना शेप देने में हेल्प करता है और दूसरा कहीं ना कहीं रिफ्रैक्ट करने में भी मदद कर सकता है। ठीक है, अब बात आता है पीछे वाले सेक्शन की। हम लोग इतना देख लिए बाबू, कहीं दिक्कत होगा तो आप कमेंट करके जरूर बोलिएगा, ट्राई करेंगे उसको सॉर्ट आउट करने का। अब यहां की बात आती है, अब यहां पर क्या है भैया, तब से हम लोग image formation, image formation, image formation की बात कर ही रहे हैं। इमेज जो पीछे वाले स्क्रीन पे बन रहा है, ये क्या है हमारा यहां पर रेटिना होता है। आप बोलेंगे सर येलो स्पॉट का है। येलो स्पॉट वो जगह होता है बाबू, हमारे रेटिना, पूरा ये रेटिना ही है, पूरा रेटिना ही है, लेकिन येलो स्पॉट वो जगह बोलते हैं जहां पर इमेज फॉर्म करता है, इमेज क्लियरली आपका वहां पर बन के एकदम शार्प इमेज बन के तैयार होता है। जिस जगह पे बन के तैयार होगा उसको हम लोग येलो स्पॉट बोलते हैं। तो आप बोलेंगे सर ब्लाइंड स्पॉट क्या है? तो रेटिना का वह जगह जहां पर इमेज फॉर्म नहीं कर पाता है, मतलब हमारा आंख उसको सेंस नहीं कर पाता है, उस जगह को हम लोग ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। मतलब येलो स्पॉट पे इमेज बनेगा, ब्लाइंड स्पॉट पे इमेज नहीं बनेगा। अब क्यों नहीं बनेगा इसका आंसर देते हैं। अब सुनिए, हमारे रेटिना पर जनरली दो तरह का सेल्स होता है। सेल तो पूरा भरा पड़ा है हमारे शरीर में, लेकिन दो स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं हमारे रेटिना के ऊपर। एक होते हैं रॉड सेल्स और दूसरे होते हैं कॉन सेल्स होते हैं। अब रॉड सेल्स और कॉन सेल्स सर क्या होता है? तो रॉड सेल्स और कॉन सेल्स, इनकी संख्या बहुत होती है हमारे आंखों में। जनरली हम जैसे इंसानों के आंखों में रॉड सेल्स की संख्या कम होती है और कॉन सेल्स की संख्या ज़्यादा होती है। लेकिन वैसे जानवर या वैसे लोग जो रात में ज़्यादा काम करते हैं, नॉक्टर्नल एनिमल्स जो होते हैं, जो रात में ज़्यादा एक्टिव होते हैं, जैसे उल्लू जैसे जो पक्षी हैं, उनके आंखों में रॉड सेल्स ज़्यादा होती है और कॉन सेल्स कम होता है। क्यों? रॉड सेल्स जो होता है लाइट सेंसिटिव होता है और कॉन सेल्स जो होता है कलर सेंसिटिव होता है। यानी कि हम लोग कलर को ज़्यादा फील कर पाते हैं, हमको ज़्यादा कलर समझ में आता है। लाल है, पीला है, हरा है, ब्लू है, पर्पल है, डार्क ब्राउन है, लाइट ब्राउन है, डार्क रेड है, लाइट रेड है, मरून है, मैजेंटा है, बहुत सारा कलर होता है। हम लोग सारा कलर्स को पहचान पाते हैं because of this cone cells, because we have large number of cone cells in our eyes. But rod cells की बात होती है तो हमारे आंखों में इसकी संख्या कम होती है। इस कारण से हम लोग, आप देखे होंगे कि अंधेरा में हम लोग कोई चीज़ को जल्दी समझ नहीं पाते हैं, हम लोग को तकलीफ होती है। लेकिन उल्लू या इस तरह का जानवरों को क्या देखिएगा या पक्षियों को, वो लोग रात में बहुत एक्टिव होते हैं, उनकी आंख में रॉड सेल्स बहुत ज़्यादा होता है। रॉड सेल ज़्यादा होगा तो क्या होगा, क्या होगा रॉड सेल ज़्यादा, वो लोग ज़्यादा फंक्शनल कर पाएंगे, रात को चीज़ों को समझ पाएंगे, ठीक है। अब एक चीज़ और आप समझिए, इस दोनों का काम से ही वही बता रहे हैं आपको। रॉड सेल और कॉन सेल्स में क्या काम हो जाता है। एक तो आपको पता है कि ये रात में चलने वाले जानवरों जो ज़्यादा फंक्शन होते हैं, एक्टिव होते हैं, उनमें ज़्यादा होता है, और कॉन सेल्स हमारे आंखों में ज़्यादा होता है। आप बोलेंगे सर हमारे आंखों में कभी-कभी कॉन सेल्स का संख्या कम हो जाता है, इस कारण से हमारे आंखों में Colour blindness हो जाता है, हम लोग कलर को कम पकड़ पाते हैं। अक्सर आप सुने होंगे कि जो फौजी का एग्जाम होता है, मेडिकल होता है, तो उसमें Colour blindness में बहुत लोगों को छांट दिया जाता है। रेलवे के एग्जाम में बहुत सारे जगह पर Colour blindness के कारण लोगों को छांट दिया जाता है। यही, यही कोन सेल्स में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि हमारे आंखों में, ये सबके आंखों में नहीं होता है, कुछ लोगों के आंखों में इनकी संख्या कम हो जाती है, तो वो कलर को सेंस नहीं कर पाते हैं। दो मिलता जुलता कलर को एक ही बोल देते हैं, पर्पल और ब्लू को एक जैसा बोल देंगे, ऑरेंज और रेड को एक जैसा बोल देंगे, सेम मिलता जुलता कलर को लोग बाइफर्केट ही नहीं कर पाते हैं कि दोनों कलर अलग अलग कैसे हो गया, because of this thing only. अब एक चीज और देखिए, जब हम लोग रात में कोई चीज को देखते हैं, रात में जाते हैं, जैसे आप सिनेमा हॉल में घुसते हैं, ठीक है, सिनेमा हॉल में तो पूरा अंधेरा होता है, आप जैसे ही एंटर करते हैं आपको कुछ दिखता नहीं है, कहाँ आ गए, लगता है कि पैर में चोट लग जाएगी, घुटने में चोट लग जाएगी, चलेंगे चोट लग जाएगी। लेकिन जब थोड़ा देर आप वहां रह जाते हैं तो धीरे धीरे आपको सब चीज क्लियरली समझ में आता है। मतलब ये जो हमारा प्यूपिल है ये धीरे धीरे एडजस्ट करता है अपने आप को, लाइट के अमाउंट को धीरे धीरे एडजस्ट करता है। क्यों? क्योंकि लाइट को एडजस्ट करने में अपने आप को, आंख को वहां एडजस्ट करने में थोड़ा वक्त लेता है ये एडजस्ट करने में। इसलिए जब आप घुसते हैं सिनेमा हॉल में या अंधेरे जगह पर, ऑडिटोरियम में, तो आपको शुरू में नहीं दिखता है, बट धीरे धीरे थोड़े देर के बाद 10 सेकेंड, 20 सेकेंड, 30 सेकेंड के बाद आपको सारी चीज़ें प्रॉपरली दिखती हैं। मतलब वहां पर दो चीज़ होता है, आपको चीज़ें दिखनी शुरू होती हैं, मतलब आपको आदमी दिखना शुरू होता है, बट कलर आप नहीं पहचान पाते हैं। कलर क्यों नहीं पहचान पाते हैं? क्योंकि आपके आंखों में रात में ये रॉड सेल्स जो होता है एक्टिव होता है, तो रॉड सेल्स सिर्फ ये बता पाता है कि भैया यहां पर कोई ऑब्जेक्ट है, लेकिन कॉन सेल्स रात में एक्टिव नहीं हो पाता क्योंकि लाइट सेंसिटिव है, लाइट रहेगा तभी ये काम करेगा। और रात में क्या होगा, ऑडिटोरियम में लाइट नहीं होती है, इसलिए रॉड सेल एक्टिव होता है और आपको सिर्फ वहां पर यह पता चलता है कि वहां कोई है, किस कलर का है ये आपको रात में पता नहीं चलता है, because ये लाइट सेंसिटिव होता है और ये कलर सेंसिटिव होता है। कोन सेल्स कलर सेंसिटिव होते हैं, कलर को आइडेंटिफाई करता है, और रॉड सेल्स लाइट को पकड़ पाता है। ठीक है, डीम लाइट में ज़्यादा काम करता है और ये डीम लाइट में काम नहीं करता है।
इतना समझ में आ रहा है? मतलब येलो स्पॉट जहां पर है इन सभी जगहों पर रॉड सेल्स और कॉन सेल्स ज्यादा मात्रा में होते हैं, इसलिए यहां पर इमेज फॉर्मेशन होता है और हम लोग चीज को समझ पाते हैं। और ब्लाइंड स्पॉट एक ऐसा जगह होता है रेटिना का जहां पर ये रॉड सेल्स और कॉन सेल्स नहीं पाए जाते हैं, इसलिए यहां पर जब इमेज बनेगा भी तो हम सेंस नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे भैया? भैया जब लाइट को हम पकड़ ही नहीं पा रहे हैं तो इमेज बने या ना बने क्या फर्क पड़ता है, इसलिए इसको हम लोग ब्लाइंड स्पॉट बोलते हैं, इसको हम लोग येलो स्पॉट बोलते हैं। क्लियर हो गया बच्चा? चलो ठीक है, वेरी गुड। अब लास्ट आता है ऑप्टिक नर्व की। ऑप्टिक नर्व क्या करता है, जो यहां इमेज बन जाता है, इमेज बन गया। अब इमेज बना हुआ इमेज को ये देखिए, एक्चुअली क्या होता है कि हमारे पूरे आंख में, ये तो हम बनाए नहीं है, ये जो ये जो नर्व है, इस तरह का नर्व हमारे आंख में बहुत सारा होता है, हर जगह ऐसे ऐसे फैला रहेगा, ऐसे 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 पूरा हर जगह हमारे आंखों में ऐसे फैला रहता है, ठीक है, पूरे आंखों में ऐसे फैला हुआ रहता है। अब क्या होता है, जहां पर भी ये सेंस करता है, सेंस को ये पकड़ता है, यहां पर इमेज बना, ये उल्टा इमेज बनता है, ठीक है, उल्टा इमेज बना। अब उल्टा इमेज को ये ऑप्टिक नर्व क्या करता है, उसको इलेक्ट्रिकल इंपल्स में चेंज करता है। इसको क्या करता है, हमारे ब्रेन तक भेजता है, और ब्रेन क्या करता है, उसको डिकोड करता है। डिकोड करके बोलता है अच्छा सामने तो एक पेड़ है, अच्छा सामने तो सर खड़े हैं, अच्छा सामने तो पापा जी खड़े हैं। तो फिर वो उसको सीधा इमेज करके बोलता है आंख को देखो। ब्रेन क्या बोलता है, ब्रेन बोलता है कि भैया इस आदमी जो खड़ा है इसको उल्टा करो, यानी कि सर ऊपर कर दो और पैर को नीचे कर दो, क्योंकि इमेज कैसा बना, पैर ऊपर और सर नीचे, उल्टा इमेज बनता है। उसको सीधा करो तो सीधा हो गए। अब उसके बाद देखो कि तुम्हारे पापा हैं, तो हम लोग पहचान पाते हैं कि वो आपके पापा हैं, मेरे पापा हैं, आप हैं, हम हैं, जो भी है। यानी ऑप्टिक नर्व का ये काम है, इस पूरे मैसेज को इलेक्ट्रिकल इंपल्स में क्रिएट करना और इसको ब्रेन तक पहुंचाना, ब्रेन के मैसेज को हमको देखने के लिए मजबूर करना, ताकि वो देखो सीधा करके। तो हमको हर चीज़ सीधा दिखता है। आप भी ऊपर नीचे, सर और पैर नीचे, ऐसे ही आप हमको भी देख रहे होंगे और हम आपको भी देख पाएंगे अगर होंगे तो। इस तरह से बाबू हमारा आंख का हर सेक्शन ऐसे ही काम करता है, ठीक है। अगर कहीं पर कुछ लगता है कि और जानने की इच्छा है तो आप हमको कमेंट करके बोलिएगा कि सर यहाँ यहाँ पर हमको डाउट था, आप एक बार थोड़ा सा इसको और एक्सप्लेन कर दीजिए, हम दोबारा से आपको बता देंगे। और उसके बाद अगले वीडियो में कुछ नए सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट मजेदार के साथ हम लोग मिलते हैं दोस्त। थैंक यू, और बहुत ध्यान से पढ़िएगा।